हेलो एवरीवन, मज़ेदार किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी, डिफरेंट और healthy recipe लेकर आई हूँ। देखिए, idli तो हम सूजी की और चावल दाल की बनाते ही रहते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए moong ki daal ki idli विद नारियल चटनी लेकर आई हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं moong ki daal ki idli.
यहाँ पर हमने ली है moong ki daal, अदरक, हरी मिर्च थोड़ा सा, और ये नारियल का दो चम्मच बुरादा है, और ये करी लीव्स लाल मिर्च हैं, और ये भुनी हुई मूंगफली है, और दही है दो बड़ा चम्मच, नमक है, और थोड़ी सी हल्दी पाउडर है और इनो है। सबसे पहले एक कटोरी दाल जो मैंने तीन घंटे तक भिगो के रखी थी उसको मैंने छान लिया है और इसको अब मैं मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। इसमें मैं अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल रही हूँ और साथ ही इसमें मैं आधा छोटा चम्मच नमक के ऐड कर रही हूँ और आधा छोटा चम्मच ही हल्दी पाउडर डालकर थोड़ा सा पानी डालकर इसको मैं पीस लेती हूँ, ज़्यादा पानी नहीं डालना। और देखिए हमारा पेस्ट तैयार है और इसको एक छोटे बर्तन में मैं निकाल लेती हूँ और इसको मैं पंद्रह मिनट के लिए रख देती हूँ। अब हम चटनी की तैयारी करते हैं। ये भुनी मूंगफली डाली है मैंने सबसे पहले, इसमें मैं दो बड़े चम्मच जो नारियल का बुरादा है उसको डाल रही हूँ और साथ ही अब इसमें मैं थोड़ी सी हल, हरी मिर्च और अदरक डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और दो बड़े चम्मच यहाँ पर दही के इसमें मैं डाल रही हूँ और साथ ही आधा छोटा चम्मच मैं इसमें नमक का डाल रही हूँ और इसको मैं चटनी को पीस लेती हूँ। ये चटनी देखिए हमारी पिस गई है, इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। पंद्रह मिनट के बाद हमारी दाल जो है ये रेडी है। इसको मैं पूरी दाल में इनो नहीं मिलाऊंगी, इसलिए थोड़ी दाल मैंने अलग रख ली है और बाकी की दाल में मैं एक चम्मच ऑयल डालती हूँ ताकि हमारी idli जो है बहुत ही नरम और सॉफ्ट सी बने बिल्कुल। और अब मैं आज माइक्रोवेव में बना रही हूँ, इसलिए मैं सांचे में इसके तेल लगा देती हूँ और आधा छोटा चम्मच मैं इसमें इनो का ऐड कर देती हूँ। देखिए अच्छी तरह से इसको मिश्रण को मैं मिलाती हूँ और बिल्कुल फ्लफ़ी हमारा ये मिश्रण तैयार हो गया है। और इसको अब मैं माइक्रोवेव के सांचे में डाल देती हूँ। आप चाहें तो इसको स्टीम भी कर सकते हैं, जिस तरह से आप बनाना चाहें बना लीजिए। और अब मैं इस तरह से एक एक बड़ा चम्मच भर के इसमें डाल देती हूँ और इन दोनों सांचों को आज मैं माइक्रोवेव में रख देती हूँ। ये देखिए मैंने माइक्रोवेव में रख दिया है इसको और साढ़े तीन मिनट के लिए मैं माइक्रोवेव कर लूँगी। <clears throat> कुछ देर के बाद ये देखिए हम पाँच एक मिनट के बाद इसको निकालेंगे। ये हमारी idli बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं और ठंडे होने के बाद इसको मैं निकाल लेती हूँ। एक एक करके धीरे धीरे से मैं सारी idli को इस तरह से निकाल लूँगी। हमारी idli बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट एकदम तैयार हुई है, रुई के जैसी। ये देखिए कितनी सॉफ्ट लग रही हैं। अब एक कढ़ाई छोटी रखी है, यहाँ पर मैं ऑयल डाल रही हूँ तड़के के लिए और इसमें मैं राई डाल रही हूँ। एक चम्मच मैंने राई डाली है और हरी करी लीव्स हैं मेरे पास, तड़के के लिए मैं उसको डालूँगी।
ये देखिए राई हमारी चटकने लग गई है, इसमें मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ और साथ ही ये करी लीव्स भी अब मैं डाल दूँगी इसमें और इसको अच्छे से हिला लेती हूँ मैं। अब इसका अच्छा सा फ्लेवर एक निकल कर आ रहा है और मैं सारी idli के ऊपर थोड़ा सा ये तड़का भी डाल देती हूँ ताकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आए और खाने में भी बहुत अच्छा लगे। और साथ ही बाकी बचा जो तड़का है ये मैं नारियल की चटनी के ऊपर डाल देती हूँ। तो देखिए गर्मा गर्म हमारी moong ki daal ki idli नारियल चटनी के साथ बिल्कुल खाने के लिए तैयार हैं।
इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर देखिए एक बार और मुझे बताइए कमेंट करके कि आपको कैसी लगी और इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। और मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में। Thank you.